हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. और हम पढ़ रहे हैं Reasoning में वेन - आरेख का टॉपिक। और वेन - आरेख का एक पार्ट कल मैंने आपको पढ़ा दिया था। अगर आपने कल वाला वीडियो नहीं देखा हो तो एक बार जरूर चेक करें, यहां पर आई बटन आ रहा है उसको जरूर क्लिक करें ताकि आप कल का जो बेसिक मैंने पढ़ाया है वो आपको जरूर पता चले। और उससे आगे हम आज पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि ये सारी मेहनत आपके लिए ही की जा रही है इसलिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, ज्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हुए। तो सबसे पहले यहां से तो ये स्लाइड जो है, स्लाइड को तो चलो यहां नीचे लेता हूं मैं। हाँ, अब देखो क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले फूल, कपड़े, सफेद, ठीक है। पता करना है कि इन तीनों में क्या रिश्ता है। जो बच्चे कल नहीं आए थे, आज पहली बार अगर देख रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है क्या करना है। और रोज Reasoning के वीडियो 9 बजे आती है, ध्यान रखना। Reasoning by Naresh sir देखो नीचे लिखा हुआ सब आ रहा है। 8 बजे मैथ्स की वीडियो आती है, लेकिन चैनल दूसरा है, और Reasoning रोज 9 बजे आती है। अब देखो क्या लिखा, फूल। फूल का मतलब है सारे फूल, जितने फूल होते हैं वो सब के सब। कपड़े मतलब सारे कपड़े, और सफेद, सफेद का मतलब क्या हो गया, एक तरह से देखा जाए तो कलर भी हो सकता है सफेद, तो सफेद कलर ही होता है वैसे देखा जाए तो। तो सफेद कलर के कपड़े होते हैं या सफेद कलर के फूल होते हैं। तो यहां पर है आपको जो बेसिक है, पहला सवाल है, इसलिए मैं बेसिक आपको सारा बता दूं। कभी भी ये सवाल करो हमेशा डायरेक्ट ऑप्शन में जाके मत गिर जाना, सीधा ऑप्शन से भिड़ जाओ, ऐसे मत करो। सबसे पहले सीखो पहले का दूसरे से क्या रिश्ता है, इन दोनों का आपस में क्या रिश्ता बनता है। तो देखो क्या कब सभी फूल जो है, सभी फूल कपड़े होते हैं, क्या सभी कपड़े फूल होते हैं? कुछ नहीं होता, सभी छोड़ो एक भी नहीं होता है, एक भी फूल कपड़ा नहीं हो सकता। इसका मतलब है फूल का जो डायग्राम बनाओगे और जो कपड़े का डायग्राम बनाओगे वो दोनों आपस में टच ही नहीं करेंगे, वो दूर दूर होंगे। अब आते हैं सफेद, पहले का तीसरे से रिलेशन क्या है, देखो फूल और सफेद, क्या सभी फूल सफेद होते हैं? क्या सभी फूल, पहला वर्ड क्या यूज करोगे, सभी, सभी नहीं हो तो दूसरा वर्ड यूज करोगे कुछ। तो क्या सभी फूल सफेद होते हैं? नहीं। क्या कुछ फूल सफेद हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। क्या कुछ सफेद जो है वो सफेद फूल हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। लेकिन क्या सभी सफेद फूल होते हैं? नहीं। इसका मतलब देखो कि फूल का डायग्राम जो है वो सफेद से क्रॉस करेगा, लेकिन थोड़ा सा, पूरा नहीं। लेकिन फूल और कपड़े का आपस में कोई रिश्ता नहीं है। ये हो गए दो संबंध। अब है तीसरा संबंध, सेकंड और थर्ड का। तो सेकंड और थर्ड का संबंध क्या है? क्या सभी कपड़े सफेद होते हैं? नहीं। क्या सभी सफेद कपड़े होते हैं? नहीं। तो अब आते हैं कुछ कपड़े सफेद हो सकते हैं, हो सकते हैं। इसका मतलब हुआ कि सफेद का जो आपका डायग्राम है, सफेद का जो गोला है, इससे कपड़े वाला भी कट होगा, फूल वाला भी कट होगा, लेकिन फूल और कपड़े का आपस में कोई रिश्ता नहीं है। तो जिसका रिश्ता दो जगह हो, जिसका रिश्ता दो जगह हो, तो यहां पर वो रहेगा हमेशा सेंटर में। तो यहां लिख देता हूं मैं सफेद, ये रहेगा सेंटर में, और एक तरफ आ जाएंगे क्या फूल, और एक तरफ क्या आ जाएंगे कपड़े। तो इसका मतलब है यहां से इसका रिश्ता सफेद का इससे भी हो गया, इसका रिश्ता इससे भी हो गया, और इन दोनों का आपस में कोई रिश्ता नहीं है, कपड़े बिल्कुल अलग, फूल बिल्कुल अलग। तो इसका मतलब है इसका डायग्राम कौन सा बनेगा, फर्स्ट वाला। ये था पहला सवाल जो आपको मैंने बेसिक बता दिया है कि आपको पढ़ना कैसे, ठीक है। चलो शुरू करते हैं अगला सवाल। क्या लिखा है, धूम्रपान करने वाले, फिर लिखा है वकील, और फिर लिखा है गैर धूम्रपान करने वाले। इसका मतलब है ये कि धूम्रपान करने वाले क्या सभी धूम्रपान करने वाले वकील होते हैं? नहीं, तो सभी नहीं होगा। तो कुछ धूम्रपान करने वाले वकील हो सकते हैं, हो सकते हैं। फिर आता है गैर धूम्रपान, जो धूम्रपान नहीं करते, जो धूम्रपान नहीं करते वो क्या सारे वो वकील ही होते हैं? नहीं, लेकिन कुछ हो सकते हैं, हाँ कुछ हो सकते हैं। इसका मतलब हुआ कि यहां से वकील जो है, कुछ वकील धूम्रपान करने वाले हो सकते हैं और कुछ धूम्रपान नहीं करने वाले हो सकते हैं। तो इसका मतलब कुछ वकील इधर हो सकते हैं और कुछ वकील उधर हो सकते हैं, लेकिन जो धूम्रपान करता है वो धूम्रपान नहीं करता, उससे कोई कॉन्टेक्ट उसका नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल अलग आदमी है और ये बिल्कुल अलग है। तो इसका मतलब एक का रिश्ता दो जगह हो लेकिन दोनों का आपस में कोई रिश्ता नहीं हो, तो डायग्राम कौन सा यूज करेंगे, पहला वाला यूज करेंगे। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। आगे है मनुष्य, शिक्षक और स्नातक। इसका मतलब स्नातक मतलब, अ, अंडर ग्रेजुएट जो डिग्री है वो, मतलब बीए, बीएससी, बीकॉम ये। तो यहां लिखा है मनुष्य, शिक्षक और स्नातक। अब जो स्नातक करता है वो भी कौन है, है तो मनुष्य। शिक्षक कौन है, वो भी मनुष्य। इसका मतलब आएंगे क्या, आएंगे तो सब मनुष्य के अंदर ही आएंगे, तो आएंगे तो सब मनुष्य के अंदर ही, तो आएंगे तो सब मनुष्य के अंदर। लेकिन शिक्षक, क्या सभी शिक्षक स्नातक होंगे? क्या सारे शिक्षक जो हैं क्या उसने स्नातक कर रखी होगी? ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे टीचर बारी बाद भी लग जाते हैं। तो इसका मतलब है बारी बाद मतलब एसटीसी वगैरह है तो उन्हें ग्रेजुएशन हुई थोड़ी है। तो इसका मतलब है कुछ शिक्षक स्नातक डिग्री करते हैं लेकिन सारे ने कर रखी हो ऐसा जरूरी नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, जो शिक्षक है और स्नातक है उनका गोला ऐसे आपस में कट करेगा। तो यहां से डायग्राम नंबर कौन सा आया, डी वाला आएगा। आया समझ में? चलो आगे देखते हैं। अगला सवाल लिखा है पुरुष, पिता और चिकित्सक। अब पुरुष, पिता और चिकित्सक लिखा हुआ है, मतलब यह हुआ कि सबसे पहले रिश्ता पढ़ो, क्या सभी पुरुष पिता होते हैं? नहीं। तो फिर रिवर्स पढ़ो, क्या सभी पिता पुरुष होते हैं? बिल्कुल सही है, तो सभी पिता पुरुष होते हैं। इसका मतलब है पहले हम डायग्राम बनाएंगे पिता का, कि सभी पिता, ठीक है, और उसके ऊपर ऐसा लिखेंगे पुरुष, ये हो गया सभी पिता पुरुष होते हैं ऐसे। देन आगे देखो क्या लिखा है, फिर लिखा है चिकित्सक। चिकित्सक, क्या सभी पुरुष जो है वो चिकित्सक होते हैं? क्या सभी पुरुष चिकित्सक होते हैं? नहीं होते हैं। कुछ पुरुष, कुछ पुरुष चिकित्सक हो सकते हैं, हो सकते हैं। क्या सभी पिता चिकित्सक होते हैं? नहीं। क्या कुछ पिता चिकित्सक हो सकते हैं? हो सकते हैं। इसका मतलब चिकित्सक का डायग्राम जो है थोड़ा सा पुरुष को कट करेगा और थोड़ा सा पिता को कट करेगा, और कट करते हुए बाहर की तरफ जाएगा, क्योंकि महिलाएं भी चिकित्सक होती है। तो इसका मतलब है यहां से कट करता हुआ ऐसे आएगा, तो ये हो जाएगा इधर से चिकित्सक, तो कुछ पुरुष हो जाएंगे और कुछ महिलाएं हो जाएगी, और कुछ पिता जो है वो चिकित्सक हो जाएंगे। तो यहां से डायग्राम है इस तरह से कट वाला। अब देखो कौन सा है, ये वाला ऑप्शन नंबर कौन सा आया, ई वाला। क्लियर? आगे बढ़ते हैं।
आगे लिखा है पिता चाचा पुरुष, पिता चाचा पुरुष, क्या, अच्छा देखा जाए देखो वर्ड साफ है, पुरुष है, मतलब पिता और चाचा दोनों है कौन है, तो पुरुष ही है, तो इसका मतलब आएगा तो पुरुष के अंदर ही। अब लिखा है पिता और चाचा, क्या हमारे पिताजी जो है क्या उनको कोई चाचा कह सकता है? हाँ कह सकता है। तो इसका मतलब है अगर उनके पिताजी के बड़े भाई है तो उनके जो बच्चे होंगे हमारे पिताजी को क्या कह रहे होंगे, चाचा ही कह रहे होंगे। इसका मतलब हमारे पिता चाचा हो सकते हैं, और जो चाचा है हमारे तो क्या वो पिता हो सकता है, उनके बच्चे उनको पिता बुलाएंगे तो हो सकते हैं। इसका मतलब पिता जो है वो चाचा हो सकते हैं। तो इसका डायग्राम बनेगा ये वाला, ऑप्शन नंबर कौन सा हुआ, डी वाला। चलो आगे देखते हैं। फिर लिखा है संगीतकार पुरुष और महिलाएं, क्या संगीतकार जो है वो सब पुरुष होते हैं? नहीं। क्या संगीतकार सभी महिलाएं होगी? नहीं। क्या पुरुष महिला होता है? नहीं। इसका मतलब देखो संगीतकार जो है वो संगीतकार, ये बीच में लिखेंगे हम संगीतकार को, ये आ गया संगीतकार, ठीक है। अब संगीतकार जो है वो संगीतकार, कुछ संगीतकार जो है वो पुरुष हो सकते हैं, ठीक है, और कुछ संगीतकार जो है वो महिला हो सकती है, ऐसे, ठीक है। और जो पुरुष है वो महिला नहीं हो सकती, इसलिए देखो ये डायग्राम इधर वो डायग्राम उधर, उन दोनों का आपस में कोई रिश्ता नहीं है। लेकिन एक ऐसा है तो याद रखना ये कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में बैठ जाएगा, अभी मैं बता रहा हूं ध्यान ना। किसी एक का रिश्ता इधर भी हो और इसका रिश्ता इधर भी हो, तो याद रखें कि जब इसका रिश्ता इधर भी है ना, इसका रिश्ता उधर भी है, और इन दोनों को पता भी नहीं है कि ऐसा कुछ है, तो समझ जाना हमेशा ये डायग्राम आएगा, कौन सा वाला, सेंटर वाले का रिश्ता इधर और उधर हो लेकिन उन्हें पता नहीं हो, ठीक है, बस पता चलना नहीं चाहिए, ध्यान ना, ताकि यहां से डायग्राम आप पहला वाला बना सको। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। आगे है असामाजिक तत्व, जेब कतरे और ब्लैकमेलर। तो अब आते हैं कि जेब कतरे और ब्लैकमेलर दोनों ही है कौन है, असामाजिक तत्व ही है, तो इसका मतलब दोनों ही असामाजिक तत्व है, तो आएंगे तो दोनों ही असामाजिक तत्व के अंदर। फिर जो जेब कतरे हैं क्या वो ब्लैकमेल कर सकते हैं क्या? तो जेब जेब कतरे हैं, अब उन्होंने डिग्री ले रखी है जेब कतरे की, तो क्या वो ब्लैकमेल कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो क्या ब्लैकमेलर के लिए अलग से प्रोफेशन डिग्री लेनी पड़ेगी? ऐसा नहीं है, मतलब जो जेब कतरे हैं वो ब्लैकमेलर भी हो सकते हैं, तो जेब कतरे हैं तो ब्लैकमेलर भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं कह रहा कि नहीं हो सकते, हो सकते हैं, ये भी नहीं कह रहा कि सब होंगे, हो सकते हैं। इसका मतलब है यहां से आंसर कौन सा आएगा, डी वाला, दोनों अलग अलग नहीं है, हो सकते हैं। चलो आगे देखो, आगे लिखा है लंबे पुरुष, काले बाल वाले व्यक्ति और भारतीय। लंबे पुरुष, क्या लंबे पुरुष सिर्फ भारतीय होते हैं? ऐसा नहीं है, वो तो कोई भी हो सकता है। तो लंबे पुरुष क्या काले बाल वाले व्यक्ति होंगे? तो जो लंबे पुरुष है क्या वो काले बाल वाले होंगे? सारे होंगे ऐसा जरूरी नहीं है। सारे लंबे पुरुष भारतीय होंगे ऐसा भी जरूरी नहीं है। मतलब पहले कैसे, इसका एक बार इससे रिश्ता चेक करो, एक बार इससे चेक करो, ये दो रिश्ते चेक करो, उसके बाद ये दोनों समझ में आ गए, उसके बाद इन दोनों का रिश्ता चेक करो। क्या काले बाल वाले व्यक्ति सभी भारतीय होते हैं? ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि भारतीय हो भी सकते हैं और दुनिया में बहुत सारे लोग हैं वो भी हो सकते हैं।
इसका मतलब देखो, लंबे पुरुष भारतीय हो सकते हैं, हो सकते हैं, काले बाल वाले व्यक्ति भारतीय हो सकते हैं, लंबे बाल वाले काले बाल वाले, लंबे वाले पुरुष काले बाल वाले हो सकते हैं, सब एक दूसरे का काम कर सकते हैं। और जब सब एक दूसरे में हो सकते हैं तो सारे गोले आपस में क्या होंगे, कट होंगे। और जब सारे गोले आपस में कट होंगे तो आंसर कौन सा आएगा, सी वाला। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा हुआ है उसके लिए देखो, आगे लिखा है सेब, सुनहरे सेब और फल। तो एप्पल और सुनहरे एप्पल और फल। अब एप्पल है तो फल ही है, तो इसका मतलब भले वो सुनहरे हो या कोई भी हो, है तो फल ही है। उसके बाद आता है कि सारे एप्पल एक साथ रखी हुई है, उसमें से कुछ एप्पल ऐसे है जो सुनहरी है, गोल्डन एप्पल है, तो इसका मतलब गोल्डन एप्पल है तो वो भी है किसमें, है तो एप्पल के अंदर ही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, पहले तो आएंगे सारे फल, फल के अंदर क्या आएंगी, एप्पल, और एप्पल के अंदर कौन सा आएगा, गोल्डन एप्पल। इसका मतलब ऑप्शन कौन सा होगा, पहला वाला। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है त्रिभुज, विषम भुज त्रिभुज और समकोण त्रिभुज। ठीक है, तो अब देखो त्रिभुज तो सब जानते हैं कि विषम बाहु त्रिभुज, विषम बाहु या भुज एक ही बात है, और समकोण त्रिभुज है तो त्रिभुज ही है, तो आएगा तो त्रिभुज के अंदर ही आएगा, तो त्रिभुज के अंदर। अब आता है कि विषम बाहु त्रिभुज और समकोण त्रिभुज, ये क्या है? तो दोस्तों देखो, समकोण त्रिभुज के लिए आपने मैथ्स में अगर पढ़ा हो या Reasoning में मैं जब दिशा टॉपिक पढ़ाता हूं तब आपने पढ़ा हो, तो आपने पढ़ा होगा समकोण त्रिभुज के लिए पाइथागोरस ने एक रिलेशन दिया था कि आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर इक्वल टू कर्ण स्क्वायर। तो तीन चार पांच, छह आठ दस, नौ बारह पंद्रह, पांच बारह तेरह, ऐसे कुछ सेट बनाए थे उन्होंने। अब आप देखो, जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएं अलग-अलग हो, तीनों भुजाएं अलग-अलग हो, वो क्या कहलाता है, विषम बाहु त्रिभुज। ठीक है, तो एक तो होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल इंग्लिश में, जो होता है समद्विबाहु त्रिभुज। ठीक है, और एक होता है स्केलन ट्रायंगल, तो ये स्केलन ट्रायंगल है बोले तो विषम बाहु त्रिभुज, जिसकी तीनों भुजा अलग अलग है। अब देखो भले वो समकोण त्रिभुज है लेकिन तीनों भुजा अलग अलग है। दूसरा एक पाइथागोरस ने और रिश्ता दिया था, उन्होंने यह बोला था कि जो कर्ण भुजा होती है वो कभी आधार या लंब के बराबर हो ही नहीं सकती, क्योंकि वो तो सबसे बड़ी भुजा है। अगर मैं ये कहूं कि यहां से आधार है पांच, लंब है पांच, तो कर्ण कितना होगा, पांच रूट दो। तो ये पांच, ये पांच और पांच रूट दो, क्या ये विषमबाहु त्रिभुज हुआ? बिल्कुल हुआ, क्योंकि जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएं अलग-अलग हो उसे विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। लेकिन अगर अपन ये कहें कि दो सेम हो जाए एक अलग हो तो भी तो विषमबाहु हुआ। भाई दो सेम है और तीसरा अलग है तो भी वो विषमबाहु है, क्योंकि तीनों समान तो हुई नहीं। अगर तीनों सेम हो जाए तो वो कौन सा कहलाता है? तो तीनों सेम हो जाए तो वो कौन सा है? समबाहु। जिसकी दो भुजाएं सेम हो समद्विबाहु, और एक यहां अगर दो सेम है ना एक अलग है तो कौन सा हुआ? विषमबाहु। इसका मतलब याद रखना दोस्तों, मैं कलर अलग अलग करके आपको बता देता हूं कि सबसे अंदर यहां पर है समकोण त्रिभुज, एक समकोण त्रिभुज होता है, वो समकोण त्रिभुज क्या होता है? विषम बाहु त्रिभुज होता है। तो समकोण त्रिभुज होगा विषम बाहु त्रिभुज, और सभी है किसके अंदर है? त्रिभुज के अंदर, मतलब एक के अंदर एक के अंदर एक आएगा। ये मैथ्स में अगर कभी नाम आ जाए ना तो ध्यान ना, मैथ्स में कभी गलतियां मत करना। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या लिखा है, अब आपको एक डायग्राम पहले दिया है और फिर चार ऑप्शन दिए और पूछा ये डायग्राम किसके लिए सूटेबल है, तो चेक करते हैं। पशु, कीड़े और कॉकरोच। तो पशु है, कीड़े है और कॉकरोच। अब बताओ ये कैसे आएगा? तो क्या कॉकरोच जो है वो किस में जाएंगे? तो कॉकरोच कीड़े में जाएंगे। तो इसका मतलब है कॉकरोच कीड़े में जाएंगे। तो यहां से कॉकरोच और कॉकरोच कहां आएंगे? कीड़े में। तो क्या पशु अलग होगा? क्या पशु अलग होगा? ये हमारी गलती है, ध्यान ना, ऐसी गलती आपसे नहीं होनी चाहिए। ध्यान ना, पशु, कीड़े, कॉकरोच। अब ये तो सब जानते हैं कि कॉकरोच जो होते हैं वो तो कीड़े होते हैं, तो यहां लिख देता हूं कॉकरोच, और कॉकरोच जो है वो क्या है? कीड़े हैं, तो ये हो जाएगा यहां से कीड़े। लेकिन हम क्या करते हैं, हम सोचते हैं पशु अलग है, नहीं है, ये सब पशु के अंदर ही आएंगे। इसका मतलब यहां से ये सब पशु के अंदर ही आएंगे। तो इसका डायग्राम बनेगा ये वाला। ये पूछ रहा है ये किसके लिए सूटेबल है, उसके बताना है। तो पशु, कीड़े और कॉकरोच का तो ये हो गया, क्लियर। चलो अब देखो यहां पर है सेकंड, पुरुष, महिलाएं और उभयलिंगी। तो पुरुष, महिलाएं और उभयलिंगी है, इसका मतलब आएंगे तो दोनों उसी के अंदर, लेकिन पुरुष अलग है और महिला अलग है। तो यहां से जो है पुरुष अलग है और महिला अलग है, it means आएंगे तो उसमें ही, लेकिन पुरुष अलग है और महिला अलग है। तो ये हुआ सेकंड डायग्राम। अब आते हैं थर्ड वाला में, राज्य, जिले और केंद्र शासित प्रदेश। तो जिले जो हैं वो किसके अंदर होते हैं? राज्य में होंगे। तो जिले जो हैं वो कहां होंगे? राज्य में होंगे। लेकिन केंद्र शासित प्रदेश वो तो बिल्कुल अलग होगा। तो इसका मतलब है राज्य के अंदर जिले आएंगे और केंद्र शासित प्रदेश अलग आएगा। तो यहां से डायग्राम बनेगा तीसरे का, और तीसरे का डायग्राम ये बिल्कुल सूटेबल है। तो इसका मतलब है जो डायग्राम बना रखा है वो तीसरे का है। अब आते हैं चौथे के लिए, देश, राज्य और जिले। तो देश, राज्य और जिले के लिए क्या बनाएंगे? ये पूरा देश हो जाएगा, देश में राज्य हो जाएंगे और राज्य में जिले हो जाएंगे। इसका डायग्राम ये बनेगा। तो इसका मतलब है ऐसे सवाल कभी आ जाए ना तो ज्यादा टाइम वेस्ट करेंगे आपका, क्योंकि फिर आपको चारों को चेक भी करना पड़ेगा। अगर वहां से ये नाम देकर तीन, अगर आपसे तीन या चार डायग्राम पूछे उसमें दिक्कत नहीं होती, क्योंकि हमें एक ही चेक करना होता है। अभी ऐसे अगर आ जाए तो हमें चारों को चेक करना है। और मैं कह रहा हूं आपको पहले ही पहला वाला जो है 90% स्टूडेंट जो है इसको गलत करेंगे। पहले ही पहले वाले को अक्सर स्टूडेंट गलत करते हैं। उसका कारण क्या है? उन्हें ऐसा लगता है कि ये वाला जो है पशु अलग है, कीड़े अलग है, ठीक है, और कॉकरोच अलग है। चलो यहां से आपको ट्राई कराता हूं मैं, गूगल पे ले जाता हूं इसके लिए आपको, ठीक है, और गूगल पे ले जाके बताता हूं। देखिए देखते हैं, अभी पता करते हैं कि आंसर गूगल वाला क्या देता है। गूगल को भी पता है या नहीं है, गूगल को तो देखो पता हो गया होगा, इतना तो होशियार है वो। तो अब आते हैं यहां से, चलो पहले तो इसको ट्रांसलेट करते हैं।
ये देखो पशु, कीड़े और कॉकरोच Venn Diagram ये लिखा है। अब पशु, कीड़े और कॉकरोच का Venn Diagram, और यहां पर जो लिखा है इसमें देख लो, ये वाला सबसे पहला पहले पहला जो डायग्राम आपका आ रहा है उससे आपको पता चल जाएगा यहां पर क्या दिखाई दे रहा है। तो यहां से देखो ये लिखा हुआ है एनिमल, एनिमल, इंसेक्ट और कॉकरोच। तो एनिमल, इंसेक्ट और कॉकरोच, इसका मतलब कॉकरोच कहाँ है, अंदर ही अंदर है। उसके ऊपर क्या है, इंसेक्ट है, इंसेक्ट मतलब वही कीड़े, और उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, एनिमल। इसका मतलब है पशु, पशुओं के अंदर कीड़े, और कीड़े के अंदर क्या लिखा हुआ है, कॉकरोच। आया समझ में? तो इसलिए मैं आपको बोला था कि जब भी कोई भी चीज पढ़ो ध्यान से अच्छे से पढ़ना, ताकि एग्जाम में सिंपल सिंपल सवाल जो है वो कहीं गड़बड़ नहीं हो। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो राइट आंसर दोस्तों इसका क्या होगा, पशु, कीड़े और कॉकरोच। ठीक है, ये वाला डायरेक्ट नहीं होगा। डन, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा है, कुछ क्रिकेट खिलाड़ी टेनिस खिलाड़ी है, कुछ क्रिकेट खिलाड़ी टेनिस खिलाड़ी है, कुछ है तो ऐसा कर देते हैं। आगे, कुछ टेनिस खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी है। अब कुछ टेनिस खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी है तो यहां से चलो कलर अलग चेंज कर देते हैं। कुछ टेनिस खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी है तो एक तो ऐसे बन सकता है और एक ऐसे बन सकता है, क्योंकि टेनिस खिलाड़ी को क्रॉस तो कर ही रहा है, तो एक ये, तो कुछ टेनिस खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी है। फिर आगे लिखा है कुछ क्रिकेट खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी नहीं है, तो इसका मतलब है जो क्रिकेट खिलाड़ी है वो हॉकी खिलाड़ी नहीं है, तो क्रिकेट खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी नहीं है, इसका मतलब ये वाला डायग्राम हटाओ। तो अब पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा वेन आरेख उपयुक्त तथ्यों का सही प्रतिनिधित्व करता है। अच्छा, एक में और दिक्कत आएगी अभी, तो क्या दिक्कत आएगी, कुछ स्टूडेंट ये बोलेंगे कि सर यहां तो लिखा था कि कुछ क्रिकेट खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी नहीं है, यहां तो कुछ लिखा है, आपने कुछ वाले को क्यों हटाया। तो याद रखना जब भी ऐसा कभी आए नेगेटिव वाला कि कुछ क्रिकेट खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी नहीं है, तो कुछ नहीं है, इसका मतलब आपको लेना है कुछ भी नहीं है। तो यहां वाला अलग है और कुछ घोड़े गधे हैं, सभी गधे होशियार है, वो अलग है। तो याद ना यहां पर कभी भी ऐसा है कि कुछ क्रिकेट खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी नहीं है, तो कुछ का मतलब यहां से ये ऐसा लेना गलत है, तो ये हम नहीं लेंगे। तो इसका मतलब सही डायग्राम ये वाला है, तो इसका राइट आंसर कौन सा बनेगा, सेकंड बनेगा। और अगर आपको ये नहीं पता है तो ध्यान ना, अभी तो बहुत कुछ सीखना बाकी है। चलो आगे बढ़ते हैं। लिखा है शिक्षक कॉलेज और छात्र, तो शिक्षक कॉलेज छात्र, अब शिक्षक है और छात्र है तो पढ़ने वाले हो पढ़ाने वाले हो तो कहाँ होंगे, कॉलेज में होंगे, तो इसका मतलब कॉलेज के अंदर होंगे, लेकिन शिक्षक अलग है और छात्र अलग है, तो दोनों अलग अलग हो लेकिन हो एक ही अंदर, डी वाला। आगे देखो, आगे बढ़ते हैं। आगे है माता होमोसेपियन मतलब तो मानव और महिला, तो इसका मतलब है क्या, माता हो महिला हो, है तो सब मानव ही है, तो मानव के अंदर, और महिला और माता सभी जो माँ है वो सभी माँ क्या होती है, महिला होती है। तो इसका मतलब हो गया कि सभी मानव हैं, मानव के अंदर महिलाएं हैं, महिलाओं के अंदर माताएं हैं। इसका मतलब है सभी माँ जो है वो सभी माँ क्या है, महिला है, और सभी महिला माँ नहीं है, ध्यान ना, सभी महिलाएं माँ नहीं है, सभी माँ महिलाएं हैं, और इसके बाद सभी महिलाएं जो है वो सब क्या है, मानव है। तो इसका डाई डायग्राम होगा कौन सा, एक के अंदर एक, ऑप्शन नंबर सी। चलो आगे बढ़ो। लिखा है लोहा, लेड और नाइट्रोजन। तो लोहा अलग है, लेड अलग है और नाइट्रोजन गैस अलग है, आपस में कोई लेना देना नहीं, मतलब तीनों ही अलग अलग है। और आगे चलते हैं, चलो आगे देखो, मंत्रिमंडल, गृह मंत्री और मंत्री। अब मंत्रिमंडल, गृह मंत्री और मंत्री, अब गृह मंत्री बने हो या मंत्री बने हो, है तो सब मंत्रिमंडल के अंदर ही। अब मंत्रिमंडल के अंदर सारे मंत्री होते हैं, उन मंत्री में फिर डिपार्टमेंट अलग अलग बांटे जाते हैं। तो इसका मतलब सबसे पहले क्या आएगा, मंत्रिमंडल बनेगा, फिर मंत्रियों को शपथ दिलाई जाएगी और फिर मंत्रियों को विभाग बांटे जाते हैं। तो इसका मतलब पहले वो मंत्री बनते हैं और फिर उनको विभाग दिए जाते हैं। मतलब हुआ मंत्रिमंडल, फिर उसके अंदर मंत्री और फिर उसके अंदर गृह मंत्री। तो आंसर कौन सा आया, सी वाला। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है तोते, पक्षी और चूहे। तो तोते, पक्षी और चूहे, इसका मतलब तोते क्या है, पक्षी है, चूहे अलग है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं, बहुत शानदार सा छोटा सा सवाल है। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रोफेसर, शोधकर्ता और वैज्ञानिक। क्या प्रोफेसर शोधकर्ता हो सकता है? हो सकते हैं। कोई भी खोज करना चाहे, कोई शोध पत्र पे काम करना चाहे, कर सकता है। क्या प्रोफेसर वैज्ञानिक हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। क्या वैज्ञानिक शोधकर्ता हो सकता है? हो सकता है। मतलब सब आपस में एक दूसरे का काम कर सकते हैं, और जब सब एक दूसरे का काम कर सकते हैं, इसका मतलब है कि सारे गोले आपस में कट होंगे और आंसर कौन सा आएगा, पहला वाला। चलो आगे देखते हैं। आगे लिखा है पुरुष कृतंक, यहां पर कृतंक, ये कृतंक है, तो पुरुष, कृतंक और जीवित प्राणी। अब बताओ इसका यहां पर Venn Diagram क्या बनेगा। तो कृतंक, बहुत सारे कृतंक में जानते भी नहीं होंगे कि कृतंक कौन से होते हैं। तो कृतंक का मतलब होता है जैसे गिलहरिया, ठीक है, गिलहरिया हो गया, चूहे हो गया, उस तरह के जो होते हैं उसे कहते हैं कृतंक, ठीक है। तो इसका मतलब जीवित प्राणी, हाँ बिल्कुल जीवित प्राणी है, लेकिन पुरुष अलग है और कृतंक अलग है। तो है तो जीवित प्राणी के अंदर, लेकिन दोनों ही अलग अलग है। तो आंसर आएगा कौन सा, फोर वाला। चलो आगे बढ़ते हैं। पेरेंट्स, माता पिता, ये तो बच्चों वाला सवाल है, सब जानते हैं भाई माता पिता है तो पेरेंट्स के अंदर ही आएगा, लेकिन अलग अलग है तो दोनों अलग अलग है। आगे बढ़ते हैं। अंग्रेजी, लैटिन और ग्रीक, इसका मतलब लैटिन और ग्रीक भाषाएं हैं और अंग्रेजी भी भाषा है, लेकिन तीनों ही भाषाएं अलग अलग है। तो आंसर कौन सा आया, ई वाला। आगे बढ़ते हैं। नाइट्रोजन, बर्फ और हवा। तो नाइट्रोजन जो है वो कहाँ अवेलेबल होगी, हवा में अवेलेबल होगी, लेकिन बर्फ क्या है वो अलग है। तो नाइट्रोजन तो हवा में होगी लेकिन बर्फ अलग है, तो एक के अंदर एक और एक अलग, यहां से बी ऑप्शन हो गया। उसके बाद है संगीतकार, गायक और महिलाएं। संगीतकार, गायक और महिलाएं, इसका मतलब क्या सभी संगीतकार गायक होते हैं? नहीं। कुछ संगीतकार गायक हो सकते हैं, हो सकते हैं। कुछ संगीतकार महिलाएं हो सकती है, हो सकती है। कुछ गायक महिलाएं हो सकती है, हो सकती है। मैं जो सवाल पढ़ रहा हूं कैसे पढ़ रहा हूं, पहले वाले का रिश्ता दूसरे से, पहले का तीसरे से, दूसरे का तीसरे से, हमेशा तीन रिश्ते बनेंगे, वो आपको चेक करना है। अगर वो तीन रिश्ते सही है, आपका मतलब सवाल सही है। तो संगीतकार, सभी संगीतकार गायक नहीं, कुछ संगीतकार गायक हो सकते हैं, हो सकते हैं। कुछ संगीतकार महिला हो सकती है, हो सकती है। कुछ गायक महिला हो सकती है, हो सकती है। जब सब आपस में काम कर सकते हैं तो आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट वाला। चलो आगे बढ़ते हैं। हाथी, मांसाहारी और बाघ।
हाथी, मांसाहारी और बाघ, तो यहां पर आते हैं मांसाहारी में कौन आएगा? बाघ आएगा, लेकिन हाथी, हाथी शाकाहारी होता है, तो इसका मतलब मांसाहारी जो है उसके अंदर बाघ आएगा और हाथी अलग हो जाएगा। अब देखते हैं सवाल अगला, अस्पताल, नर्स और मरीज। अब नर्स और मरीज कहां पर होंगे? तो नर्स और मरीज तो अस्पताल में होते हैं, लेकिन नर्स अलग है और मरीज अलग है, तो नर्स अलग मरीज अलग, ऑप्शन डी। चलो आगे, चावल, सरसों, चुकंदर। अब चावल है, सरसों है और चुकंदर तीनों ही अलग अलग स्थान के हैं, तो इसका मतलब तीनों की वैल्यू, तीनों की जगह अलग अलग है, तो तीनों अलग अलग हुए। आगे बढ़ो, नाक, हाथ और शरीर। नाक और हाथ कहाँ होते हैं? शरीर में, तो इसका शरीर के पार्ट है, लेकिन दोनों ही पार्ट अलग अलग है, ये डी। चलो आगे बढ़ो, अंगूठियां, गहने, हीरे की अंगूठी। अब देखो अंगूठी अगर है तो अंगूठियां बनाना मतलब क्या हो गया, एक तरह से गहना है, तो इसका मतलब गहने आप जानते हो श्रृंगार, तो गहने उसमें आएंगे, तो यहां अंगूठी जो है वो की भी किसमें आएगी? गहने में। अब लिखा है हीरे की अंगूठी, तो भाई अंगूठियां बहुत सारी पड़ी हुई है, अब बहुत सारी अंगूठी में एक हीरे की अंगूठी भी है, तो इसका मतलब होगा क्या, सब होंगे गहने, गहनों में बहुत सारी अंगूठियां हैं, उसके अंदर हीरे की अंगूठी है, मतलब एक के अंदर एक के अंदर एक, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, फिर लिखा है फर्नीचर, टेबल और किताबें। अब फर्नीचर, टेबल, किताबें, अब किताबें जो है वो तो बिल्कुल ही अलग हो गया, टेबल पर रख के पढ़ रहे हो इसका मतलब ये नहीं कि टेबल पर किताब आएगी, किताबें बिल्कुल अलग, लेकिन टेबल तो फर्नीचर में आएगा, तो एक के अंदर एक और बाकी अलग। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है देखो, यहां से आगे इंडोर गेम्स, शतरंज और टेबल टेनिस। अब टेबल टेनिस टीटी जो है और इंडोर गेम के अंदर शतरंज, तो शतरंज और टेबल टेनिस दोनों इंडोर गेम होते हैं, लेकिन दोनों ही गेम अलग अलग होते हैं, तो दोनों ही अलग अलग होते हैं। चलो आगे बढ़ो, आगे लिखा नाविक, जहाज और महासागर। अब समझना, नाविक किसे कहते हैं? जो नाव चलाता है, जो जहाज चलाता है वो नाविक है। तो इसका मतलब वो आदमी कोई भी हो, वो जब नाव चलाएगा तो ही नाविक कहलाएगा। इसका मतलब है महासागर हुआ, महासागर में एक जहाज चल रहा है, जहाज को चलाने वाला एक नाविक है, तो एक के अंदर एक के अंदर एक, ये आंसर कौन सा हुआ? तीसरा वाला। आगे बढ़ो, गाजर, भोजन और सब्जी। अब गाजर जो है, गाजर को गिना जाता है सब्जी में, तो अब आता है गाजर, भोजन और सब्जी लिखा है, इसका मतलब है सबसे पहले क्या आएगा? भोजन, भोजन के अंदर क्या आएगी? सब्जी, सब्जी के अंदर क्या आएगी? गाजर। इसका मतलब आंसर कौन सा आएगा? पहला वाला। डन। चलो आगे बढ़ो, आगे लिखा है और चलो चलो आगे बढ़ो, टाई, शर्ट और पतलून। अब टाई गले में लगा रहे हैं, शर्ट पहन रहे हैं और पतलून नीचे पहन रहे हैं, इसका मतलब तीनों ही पार्ट हैं, लेकिन तीनों ही अलग अलग हैं, तो आपस में इनका कोई रिश्ता नहीं है। ऐसा नहीं है कि हम यहां पर साथ में पहन रहे हैं, कॉम्बिनेशन जो पहने जाते हैं साथ में वो भी कभी साथ में एक साथ नहीं लेते। जैसे मैंने घड़ी पहन रखी और हाथ है, तो अगर मैं बोलूं घड़ी और हाथ का डायग्राम बनाओ, तो घड़ी और हाथ का डायग्राम बनाने का मतलब ये नहीं कि पहले हाथ बनाएंगे तो उसके ऊपर घड़ी आ जाएगी, हाथ अलग है और घड़ी अलग है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो अगला सवाल है पंखुड़ियां, गुलदस्ता और फूल। अब गुलदस्ता जो होता है बुके बना रहे हैं, तो बुके में सारे फूल डालेंगे और फूल में क्या होती है? पत्तियां होती है। तो सबसे पहले क्या आएगा? गुलदस्ता, गुलदस्ता में फूल और फूल के अंदर पंखुड़ियां। ऑप्शन कौन सा आएगा? फर्स्ट वाला। चलो आगे बढ़ो, बैंगन, मांस और सब्जा। अब बैंगन क्या है? वो तो सब्जी है, लेकिन मांस अलग है, तो इसका नाम एक के अंदर एक और एक अलग है। फिर आगे बढ़ो, आगे क्या है और देखते हैं यहां से।
आगे लिखा है सम चतुर्भुज, चतुर्भुज, बहुभुज। ये है मैथ्स वाला सवाल, और मैथ्स वाले को ध्यान से करना। सम चतुर्भुज का मतलब है ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं समान हो। ये लिखा है चतुर्भुज मतलब सिर्फ चार भुजा वाला, तो इसका मतलब सम चतुर्भुज चतुर्भुज के अंदर होगा क्योंकि चार भुजा वाला है, और ये कह रहा है कि चारों भुजा इक्वल हो, समान हो, तो वो इसके अंदर आएगा। फिर है बहुभुज, तो जितने तीन भुजाओं से बड़ा कोई भी हो, तीन भुजा वाला चार पांच छह सात आठ कितनी भी हो, वो सब के सब क्या होते हैं, बहुभुज होते हैं। मतलब सबसे पहले आएगा बहुभुज, तो सबसे पहले ऊपर ही ऊपर क्या आएगा, बहुभुज। बहुभुज के अंदर आएगा क्या, चतुर्भुज, तो बहुभुज के अंदर आएगा चतुर्भुज, और चतुर्भुज के अंदर आएगा सम चतुर्भुज, तो इसके अंदर आ जाएगा सम चतुर्भुज ऐसे। तो एक के अंदर एक के अंदर ए, ये हो गया ए ऑप्शन। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। भाषाएं फ्रेंच और जर्मन, तो भाषाएं फ्रेंच और जर्मन, तो फ्रेंच भी भाषा है, जर्मन भी भाषा है, लेकिन है दोनों भाषा के अंदर, लेकिन अलग अलग है, तो यहां से डी आ गया। आगे बढ़ो, सूर्य, ग्रह और पृथ्वी, तो सूर्य, ग्रह और पृथ्वी। अब पृथ्वी क्या है, ग्रह है, तो पृथ्वी तो ग्रह के अंदर आएगी, लेकिन सूर्य क्या है, तारा है, तो वो अलग हो जाएगा। तो एक के अंदर एक और एक अलग। आगे देखो, आगे लिखा कक्षा, ब्लैक बोर्ड और स्कूल। अब ब्लैक बोर्ड और यही जो ब्लैक बोर्ड और क्लासें होती है वो कहाँ होती है, स्कूल में। अब स्कूल में कक्षा होती है और कक्षा के अंदर ब्लैक बोर्ड होता है, एक के अंदर एक के अंदर एक। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, परमाणु, और परमाणु के अंदर क्या होते हैं, प्रोटॉन भी होते हैं और इसके अंदर इलेक्ट्रॉन भी होते हैं, लेकिन प्रोटॉन अलग है और इलेक्ट्रॉन अलग है, तो यहां से बी आंसर हो गया। आगे कागज, स्टेशनरी और स्याही, तो कागज, स्टेशनरी और स्याही। अब देखो स्टेशनरी के अंदर कागज भी आएंगे और स्याही भी आएगी, तो आंसर कौन सा हुआ, सेकंड वाला होगा। लेकिन मैं आपको एक सवाल और दे रहा हूं, चलो अब देखो आगे है कागज और यहां से है स्टेशनरी और फिर है किताब। ठीक है, अब आपको बताना है इसका डायग्राम सही कौन सा होगा। दोस्तों ध्यान रखना, बहुत सारे जगह आपने देखा होगा दुकानों के बाहर लिखा हुआ होता है स्टेशनरी शॉप, तो स्टेशनरी शॉप लिखा होता है, और बहुत जगह आपने देखा होगा लिखा होता है बुक स्टोर, तो इसका मतलब है कि बुक स्टोर लिखा है और एक जगह स्टेशनरी लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब हुआ फिर, तो क्या दोनों अलग अलग है क्या? तो याद रखना हाँ दोनों अलग अलग है। बुक स्टोर जो होता है वहां पर किताबें मिलती है, वो जानबूझ करके पेन पेंसिल ये भी रख लेते हैं ताकि आया हुआ ग्राहक वापस जाए नहीं। अदरवाइज स्टेशनरी कैसे कहते हैं, वो सामग्री जिससे कुछ लिखा जा सके, जिससे किताब बनाई जा सके। इसका मतलब है प्लेन पेपर कागज हो सकते हैं, पेन हो सकता है, पेंसिल हो सकता है, इरेजर हो सकता है, कंपास हो सकता है, ये सब चीजें किसमें आती है, स्टेशनरी में। लेकिन उनको सबको यूज करके जब एक किताब बना दी जाती है तो वो अब स्टेशनरी का पार्ट नहीं है, वो फिर बुक बन जाती है। तो याद रखना जो किताब है वो स्टेशनरी का हिस्सा नहीं होती है, इसलिए स्टेशनरी में कौन आते हैं? कागज आएंगे। तो स्टेशनरी में कागज आते हैं लेकिन किताब नहीं आती है। तो इसका राइट डायग्राम ये बनेगा, ठीक है, आगे से ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। कुत्ते, पशु और पालतू पशु। अब कुत्ते पशु तो आएंगे तो पशु के अंदर ही, और पशु के अंदर पालतू पशु, तो पालतू पशु तो बहुत सारे होते हैं। क्या सभी कुत्ते पालतू होते हैं? नहीं होते हैं। तो इसका मतलब कुछ कुत्ते पालतू हो सकते हैं, तो कुछ कुत्ते पालतू हो सकते हैं। तो इसका मतलब है सब आएंगे उसके अंदर, लेकिन दोनों आपस में कट करेंगे। तो यहां से डायग्राम कौन सा बनेगा? सी वाला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान। बोले तो साइंस, फिजिक्स और केमिस्ट्री। तो फिजिक्स और केमिस्ट्री क्या है? साइंस के पार्ट है, लेकिन दोनों ही क्या है? अलग अलग है। तो फिजिक्स अलग है और केमिस्ट्री अलग है। आगे बढ़ते हैं। वायुमंडल, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। अब वायुमंडल में हाइड्रोजन भी है और वायुमंडल में ऑक्सीजन भी है, लेकिन दोनों ही क्या है? अलग अलग है। तो दोनों ही अलग अलग है, इसका मतलब हुआ वायुमंडल के अंदर दो अलग गैसें हैं। फिर आगे आते हैं गेहूं, अनाज और मक्का। अब अनाज, गेहूं भी अनाज होता है और मक्का भी अनाज है, लेकिन गेहूं अलग है और मक्का अलग है। चलो और आगे बढ़ते हैं। कुत्ता, मांसाहारी और बाघ। अब कुत्ता जो है वो क्या होता है? मांसाहारी नहीं, कुत्ता सर्वाहारी होता है। कुत्ता रोटी भी खाता है और कुत्ता मांस भी खाता है, लेकिन जो बाघ होता है वो सिर्फ मांसाहारी होता है। इसका मतलब हुआ कि हम इसको ऐसा बनाएंगे, मांसाहारी, मांसाहारी का अंदर लिखेंगे बाघ और फिर लिखेंगे कुत्ता। अब कुत्ता जो है वो मांसाहारी भी हो सकता है, मतलब सर्वाहारी है तो थोड़ा बाहर रहेगा, थोड़ा अंदर रहेगा। इसका मतलब एक के अंदर एक तो होगा सेपरेट और एक होगा यहां पर कट करता हुआ। तो यहां मैं लिख देता हूं ऐसा, ये होगा पूरा मांसाहारी। फिर यहां लिखेंगे बाघ, बाघ मांसाहारी होता है, लेकिन कुत्ता जो है वो कुत्ता थोड़ा मांसाहारी होगा तो थोड़ा सर्वाहारी मतलब बाहर भी होगा। तो इसका राइट डायग्राम देखो यहां पर कौन सा बना हुआ है, तो इसका राइट डायग्राम यहां कहीं दिख रहा है नहीं, ये डायग्राम बनना चाहिए था पूरा, लेकिन डायग्राम पूरा ढंग से नहीं बना हुआ है। इसका मतलब इधर कोई नहीं है, इसका राइट आंसर ये है, ठीक है। तो राइट आंसर कैसा है ये देखो इस तरह से, और एक कट कर रखा हो ऐसे, तो ये वाला जो है वो गलत है, सही नहीं बना हुआ है। तो आगे बढ़ते हैं, चलो। और कानून के छात्र, विज्ञान के छात्र और पुरुष। अब कानून के छात्र का मतलब है लॉ पढ़ने वाले, विज्ञान के छात्र का मतलब है साइंस पढ़ने वाले। अब जो लॉ पढ़ रहे हैं वो तो साइंस पढ़ने से रहे, तो इसका मतलब लॉ पढ़ने वाले छात्र अलग, साइंस पढ़ने वाले छात्र अलग, लेकिन है क्या है, है तो छात्र है तो पुरुष की कैटेगरी में आएंगे। तो इसका मतलब है, है तो सभी पुरुष की कैटेगरी में, लेकिन कानून के छात्र है अलग और लॉ वाले छात्र क्या है अलग। तो आंसर क्या आएगा ये वाला, ठीक है। छात्र और छात्रा, ध्यान ना, ये छात्र है और छात्रा अलग है, इसलिए मैंने इनको पुरुष के कैटेगरी में लिखा है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं एक लास्ट सवाल और। रीढ़ वाले जीव जंतु, गैर रीढ़ वाले, रीढ़ वाले जीव जंतु और जीवित प्राणी, मतलब जिसमें जो है मेरुदंड नहीं हो, ठीक है, जो यहां से रीढ़ जिनके अंदर नहीं हो वो वाले। तो इसका मतलब है अगर रीढ़ नहीं हो तो वो वाले तो है तो जीवित प्राणी है। तो इसका मतलब बहुत सारे हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं होती है, लेकिन है तो जीवित प्राणी में, और जो रीढ़ वाले हैं वो अलग और जिनमें नहीं है वो अलग हो जाएंगे। तो एक ही के अंदर क्या आएंगे, दो आएंगे। ये था वेन आरेख का पार्ट। अब वेन आरेख में आपको इतने सवाल प्रैक्टिस करा दिए कल की वीडियो और आज की वीडियो के दो वीडियो में आपने लगभग लगभग पचास सौ के आसपास आपने डायग्राम पढ़ लिए होंगे। तो इतना डायग्राम कराने के बाद ये होता है वेन आरेख का सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट पार्ट। अभी वेन आरेख का सेकंड पार्ट बाकी है, और सेकंड पार्ट कौन सा है दोस्तों? सेकंड पार्ट है इस तरह के सवाल जिसमें ट्रायंगल बना हुआ मिलेगा, फिर ये इस तरह से है, फिर यहां से बीच में से कट करता हुआ और कोई चला जाएगा ऐसे। तो ये वाला है वेन आरेख का सेकंड पार्ट। और फिर आएगा वेन आरेख का थर्ड पार्ट, और वो है न्याय वाक्य, सिलोइज्म, कथन निष्कर्ष, कि कुछ कागज जो है वो किताब है और कुछ किताब जो है वो पेन है, वो वाले सवाल। और वो सबसे शानदार टॉपिक होता है Reasoning का। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं वापस रोजाना इसी टाइम पे 9 बजे, और अगले दिन पढ़ेंगे अगला कुछ और। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करें। मिलते हैं वापस कल, तब तक बाय बाय, जय हिंद।